हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा छिपकली का ज़मीन पर गिरना शुभ या अशुभ। साथ ही इस वीडियो में बताऊंगा छिपकली का मिलन देखने के बारे में। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। छिपकली का ज़मीन पर गिरना क्या संकेत देता है? हमारे घर में अक्सर छिपकली इधर से उधर दीवार पर घूमती हुई दिखाई देती है। वैसे तो छिपकली का दिखना शुभ माना जाता है। अगर घर की दीवारों पर छिपकली नीचे से ऊपर की ओर चढ़ रही है तो यह शुभ संकेत माना जाता है। लेकिन छिपकली घर की दीवार पर ऊपर से नीचे की तरफ चलती है या फिर घर की दीवार पर से ज़मीन पर गिर जाती है तो इसे अशुभ संकेत माना जाता है। इससे हमारे जीवन में छोटी मोटी समस्याएं आने वाली है, ऐसा समझा जाता जाता है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं पूजा घर में छिपकली का होना शुभ है या फिर अशुभ। पूजा घर में छिपकली का होना या दिखाई देना हमारे लिए शुभ संकेत माना जाता है। हमारे पूजा घर में छिपकली का होने का मतलब है हमारी आर्थिक स्थिति अब सुधरने वाली है। ऐसा भी माना जाता है कि हमारे घर के पूजा घर में अगर छिपकली दिखाई दे तो उस घर में धन धान्य की कभी भी कमी नहीं रहती और हमेशा के लिए धन की प्राप्ति होती रहती है तथा घर के सदस्यों में प्रेम भाव बना रहता है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं छिपकली का मिलन देखना क्या संदेश देता है। हम अक्सर दो छिपकलियों को एक साथ देखते हैं। छिपकली का यह मिलन हमें दिखाई देना शुभ संकेत माना जाता है। माना जाता है कि छिपकली का मिलन दिखाई देना मतलब कि घर के दंपति के बीच हमेशा के लिए प्रेम बना रहने वाला है तथा किसी पुराने मित्र से आपका मिलन हो सकता है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं सिर के बाल पर छिपकली गिरना। शकुन शास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि अगर किसी के सिर पर छिपकली गिरे तो इसे अशुभ संकेत माना जाता है। इससे यह माना जाता है कि उस व्यक्ति की तबीयत खराब होने वाली है या फिर उसकी मृत्यु है वो निकट है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं छाती पर छिपकली गिरना क्या संकेत देता है। अगर किसी व्यक्ति के छाती पर छिपकली गिरती है तो ये शुभ संकेत माना जाता है। इससे ऐसा माना जाता है कि उसके जीवन में खुशियां आने वाली है। और अगर बाएं छाती पर छिपकली गिरती है तो इसे अशुभ माना जाता है। इससे यह संदेश मिलता है कि घर में कोई विवाद या लड़ाई झगड़ा होने वाला है। तो दोस्तों, ये था आज का मेरा वीडियो। यदि आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी दबा लें ताकि को मेरे द्वारा आने वाले नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें।